कि दोस्तो आज आपके सामने एक पैटॉल पंप की मसीन है सब लोगों में जिऊद सा होती है कि पैटॉल पंप की मसीन कि किस त्रह से कार करती होगी किस पैटो लाता होगा किस तरह से ये बर्क करती होगी तो आप ने ये पंप की मसीन देखी है अब मैं इसको स्टार्टिंग से समझाने का प्रयाज करता हूँ जिसके लिए मुझे इसका एक पैनल खोलना पड़ेगा जो कि इसका दर खुल रहा है पैटोल पंप की मसीन में दो इससे होते हैं एक लोवर पार्ट लोवर कवर कह सकते हैं और एक अपर पार्ट ये दोनों एक ही चावी से अलग लग तरीके से खुलते हैं अब आप देखिए सबसे पहले टैंक जो पैटोल पंप में लगा रहता है जो की पूरा लोवर का बना होता है और पैटोल पंप के बाउन्डरी के अंदर उसको गाड़ के रखा रहता है वहां से पैटोल या डीजल की टैंकों की पाइप लाइने पैटोल आइलेंड या डीजल आइलेंड तक अंडर ग्राउंट होके आती हैं देखिए जो मैं दिखा रहा हूं ये टैंक से लाइन आई हुई है एक लाइन और एक दूसरी लाइन इसमें दो लाइने जुड़ी हुई है जो की अंडर ग्राउंट टैंक जो पैटोल पंपर जमीन में गड़ा हुआ है उससे आ रही है इन लाइनों में ये आप देख रहे हैं ये फिक्जिवल पाइप के द्वारा मसीन के फिल्टर से जुड़ी हुई है फिक्जिवल पाइप मसीन में क्यों लगाया जाता है सपोर्ज कोई मसीन तो आपने अभी तक समझा ये फिक्जिवल पाइप है फिक्जिवल पाइप से तेल इस फिल्टर में आता है इस फिल्टर इलेक्टोनिक्स कार्ड खराब होने की दिसा में दूसरा नया बदल सकते थे लेकिन अब ये पोर्टिट होने की वज़े से इसका पूरा पार्ट कम्पनी में जाता है और वहां से बदल कराता है जिससे की मसीन में कोई छेड़ छाड़ ना हो सके तो यहां तक तो आपने समझा अब एक पाथ इसमें यह दिखाई दे रहा है ब्लैक कलर का यह कोई है जो की आप देख सकते हैं इसमें कर एच इस साइड़ एच और इस साइड आध यह जो कोई है इसको सब्सक्राइन कहते हैं और ये क्वाईल मीट्रिंग यूनिट के आउटपुट में लगी रहती है, जो आउटपुट हमारे इस नोजल में कनेक्ट होता है, ये क्वाईल क्यों लगाई गई है, इस क्वाईल का क्या लगाने का क्या मुक कारण है, ये मैं बताता हूँ आपको, ये क्वाईल नोजल के स्पीड और उसको टेल की मात्रा को, सपोज हमने सौ रुपय का टेल फीट किया, तो जब तक यदि ये सौ पर अचानक रुके, तो ये सौ से बढ़ जाएगा, इस क्वाईल का उप्योग करके, हम पैट्रोल और डीजल की मात्रा को यदि सौ रुपय पर फीट करते हैं, तो ये एच जो है, वो हाई दरसाता है, और पचटर रुपय तक ये तेज चलती है, इसके बाद, पचटर के बाद, ये जो लो दिखाया हुआ है, पच्चिस रुपय धीरे धीरे चलती है, और सौ तक ये बंद हो जाता है, ये इस कोईल का फंक्शन है, एसेम्बली आपको बताईए, एसेम्बली है, ये इसका पलसर है, अब हम लोग दूसरी साइड जाएंगे, सबसे नीचे देख रहे हैं, ये मॉटर लगी हुई है, मॉटर एक बैड के द्वारा सक्षन के पुली में कनेक्टेड है, जैसे ही हम लोग ये वाला नूजल उठाते हैं, ये मॉटर स्टार्ट हो जाती है, सक्षन पैटॉल ये डीजल से भर जाता है और मीट्रिंग यूनिट भर जाती है जैसे ही हम लोग इसका लीवर जो आप देख रहे हैं इसका लीवर दवाते हैं तो पैटॉल और डीजल इस पाइप के थुरू निकलने लगता है और जो की रीडिंग को उपर यहां पर प्रद स्प्ले देख रहे हैं पहले वाले में रुपीज आता है दूसरे वाले में लीटर आता है तीसरे वाले में रुपीज और लीटर आता है चौथे वाले में डेंस्टी जो भी डीजल है पैटॉल की होती है वो यहां पर सो होती है यह आप मसीन के अंदर के पार्ट देख सकते हैं, यह आधुनिक भासा में इसको CPU कहते हैं, लेकिन जन्रल बोल चाल की भासा में हम लोग इसको कंट्रोल कार्ड कहते हैं, यह कंट्रोल कार्ड है, यही पूरी मसीन को और उसके सारे पार्ट को कंट्रोल करता है, उसके लेप्ट साइड में एक छोटा सा कार्ड लगा हुआ है, जिसको हम लोग कैलिबरेशन कार्ड कहते हैं, जब तक इस कार्ड की सील को खोल कर इसको ओपन नहीं किया जाए, तब तक हम मसीन का कैलिबरेशन नहीं कर सकते हैं यह देखिए यह कंट्रोल कार्ड है इसमें डिप स्विच लगे हुग गज़े इसके अंदर जो है एक प्रिंटर दिया हुआ है जो प्रिंटर डीजल और पैटॉल निकलने के बाद आपको उसकी रसीद पैटॉल और डीजल के रूप में देता है यह यह मसीन में देख रहे हैं इसमें एक कीपड लगा हुआ है जिससे की हम लोग डीजल की कौंटिटी की फीड कर सकते हैं और इतना ही निकल सकते हैं जिसना इसमें फीड किया जाता है ऐसे ही हम लोग पैसा या रुपे फीट करके इसको निकाल सकते हैं, आप देख सकते हैं, इसमें एक सेल का बटन दिया हुआ है, जिसमें हम लोग रुपे भर सकते हैं, और एक लीटर का बटन दिया हुआ है, जिसमें हम लोग लीटर भरते हैं, उसके लेप साइड में एक प् उसके उपर आप देख सकते हैं एक स्विश दिया हुआ है जिसको एमर्जेंसी स्टॉप कहते हैं किसी भी कंडिशन में यदि मसीन में कुछ दिक्कत आती है तो मसीन के मसीन पर खड़े रहकर ही हम इस स्विश को प्रैस करेंगे तो ये बंट हो जाएगा यह आप देख सकते हैं यहां पर इंकलोजर फॉर कम्मिकेशन दिया हुआ है यह चीज इस्तिमाल होती है जब हम इसको आटोमेटिक करते हैं आटोमेटिक का मतलब मसीन की जो भी रीडिंस है वो शेल्स रूम बिल्डिंग के अंदर कंप्यूटर में हम लोग देख सकते हैं य यह इंकलोजर आप देखिए दूसरा इंकलोजर एक और दिया हुआ है जो पावर का इंकलोजर है जिसमें हम लोग मसीन की मौटर की पावरी केविल और उपर डिस्प्ले और कंट्रोल कार्ट के लिए पावर सप्लाई इसी इंकलोजर से जाती आप देख सकते हैं यह दो केवले आई हुई है जो कि ग्लांड के द्वारा इस इंकलोजर में फिट है अब आईए एक यहां पर बूट स्विच दिया हुआ है इस बूट स्विच का फंक्शन यह है जब हम लोग नोजल को उठाते हैं तो डिस्प्ले के ऊपर जो जीरो बने हुए है वो आट में तब्दील होकर फिर जीरो होते हैं और मोटर को इस्टार्ट करता है यह देखिए वाइट रंग का स्विच यहां देख सकते हैं दूसरी साइट यह स्विच लगा हुआ है यह मसीन में सेफ्टी के लिए डवल पॉल की कि एम सीवी लगी होई है यह एक फिल्टर लगा हुआ है जो की पावर सप्लाई को प्योर करकर आउट्पुट में देता है यह उपर देख सकते हैं यह पावर सप्लाई काड है जिसके द्वारा पावर अलग अलग तरीके से अलग-अलग के पार्ट में जाती है यह आप देख सकते हैं यहां पर नीचे बारा बोल्ट बैटरी की सप्लाई यहां पर साले साथ बोल्ट और अलग-अलग सप्लाई दी गई है इसको बोलते हैं SMPS कार्ड इसका मतलब है स्विच मोड पावर सप्लाई इसलिए इसमें 2 रिले कार्ड दिये गए हैं ओर रिले कार्ड के अंदर ही हाइफ लो फ्लो का सिस्टम दिया हुआ हाइफ लोफ लो फ्लो का सिस्टम दिया हुआ है कि यह लब प्लैटोल की बाहर निकालने की इस पीट को कंट्रोल करता है जैसा कि मैंने पहले बता चुका हूँ इसमें एक प्रिंटर लगा हुआ है प्रिंटर अंदर से देख सकते हैं में है यजी डिस्पली काड लगे हुएं देख सकते हैं आप यह दूसर डिस्पली कार लगा हुआ है इस परकार मसीन के अंदर चार डिस्पले काड होते हैं यह यह देख सकते हैं कि दोस्तों आपने देखा मैंने पैटल पंप की मसीन के बारे में आपको सुरू से लेकर आखरी तक उसके सारे पुर्जों के बारे में बताया इन पुर्जों को क्या काम है वो भी मैंने आपको बताया आप पैटल पंप से जुड़ी मसीन के बारे में कोई भी तक्नीकी कोश्चन पूछना चाहते हैं तो कमेंट्स में पूछ सकते हैं धन्द बाद